हेलो व्यूअर्स, स्वागत है आप सभी का मेरे YouTube channel school tuition Guruji में। आज हम बात करेंगे पठन अभियान गतिविधि प्रवर्तक क्रम संख्या पंद्रह की, जो कि कक्षा छः से आठ के लिए जारी किया गया है। ये तीन फरवरी के लिए जारी किया गया कार्यपत्रक है या गतिविधि प्रवर्तक है बच्चों। यहाँ बच्चे अपना नाम लिखेंगे, यहाँ अपने कक्षा अध्यापक का नाम लिखेंगे। बच्चों, आज का गतिविधि प्रवर्तक हमारा जो है वो रिलेटेड है कविता से, हिंदी की कविता से, और आज हम इसमें एक नई कविता पढ़ेंगे बच्चों। तो चलो बच्चों देखते हैं, जानते हैं, समझते हैं कि आज की कविता आपको क्या बताना चाहती है और आज की कविता में आपके लिए क्या खास है बच्चों। तो प्यारे बच्चों, आइए हम एक कविता का पाठ करते हैं। आप इस कविता को पढ़िए और सोचिए इस कविता में किसके बारे में बात की गई है। इस कविता को ध्यानपूर्वक पढ़िए और नीचे दिए गए अभ्यास को पूरा आपको करना है। तो अगर ध्यान दो बच्चों, सबसे पहले तो यहाँ पे आपको एक, दो, तीन, चार, चौथा जरा देख लीजिए आप, ये चार चित्र दिए हुए हैं। अच्छा, एक क्यूआर कोड भी दिया हुआ है आपको, तो क्यूआर कोड आप स्कैन करके इसमें से ऑडियो सुन सकते हैं। ठीक है, ऑडियो सुनने के लिए क्यूआर कोड दिया हुआ आपको। तो जो आपके टीचर्स आपको ये भेजते हैं, Worksheet भेजते हैं, उससे आप इसको स्कैन करके इसे भी सुन सकते हैं। ठीक है बच्चों, अब इसमें क्या चीज़ बताई गई है ज़रा कविता में पढ़ने की कोशिश करते हैं। तो कविता क्या कह रही है? तुमने क्या नहीं देखा आग सी झुलसती में, पेड़ पौधे जीव जंतु सबको दिन रात झुलसाती मैं। तुमने क्या नहीं देखा बाढ़ में, बाढ़ सी उड़ती मैं, रिमझिम झिम रिमझिम बरसात में नहीं मुझे पहचाना। ठीक है, फिर है धूल भरी आंधी में तिनका से उड़ती मैं, जानोगे जब तब कोहरे से घिर जाऊंगी, ठंड से सिकुड़ जाऊंगी। मैं क्या हूँ मौसम हर साल हर बार बार आऊंगी मैं। तो बच्चों सबसे पहली चीज़ क्या बता रहा है ये? ये हमें बता रहा है कि हमारे जो आसपास जो धरती पर अलग-अलग प्रकार के मौसम होते हैं उसके बारे में बता रहा है। यानी जब ये बात कर रहा है कि जब दिन रात जीव जंतु सब झुलसते हैं, आग जैसी जब हमें प्रतीत होता है, तो तब क्या हो गया बच्चों? तब होगी गर्मी। ठीक है बच्चों, फिर क्या हुआ? रिमझिम रिमझिम बारिश होनी शुरू हुई, यानी कि बरसात का मौसम शुरू हो गया, बरसात। ठीक है, फिर उसके बाद क्या हुआ?
धूल भरी आंधी चलने लगी, तो इसे बहुत से पतझड़ भी कहते हैं बच्चों, ठीक है। पत्ते झड़ करके अलग अलग जाने चले जाते हैं। और फिर आखिरी आ गया, कोहरे से घिर जाऊंगी मैं, ठंड से सिकुड़ जाऊंगी, तो तब क्या हो गया, सर्दी होगी बच्चों, यानी सर्दी का मौसम शुरू हो गया अब। तो ये क्या बता रहा है बच्चों, सीधी भाषा में आपके जो एक साल में सारे सीजन होते हैं, चार सीजन जो होते हैं आपके, उनके बारे में बता रहा है, ठीक है। चलिए अगला देखते हैं। अच्छा, सबसे पहला प्रश्न है बच्चों इसमें, इस कविता में कौन-कौन से शब्द आपको कठिन लगे उन्हें लिखिए। तो बच्चों आपको अलग-अलग क्लासेस के बच्चे हो आप, तो अलग-अलग शब्द कठिन लग सकते हैं आपको। जैसे कि अगर मेरी बात करें तो मुझे जो समझ में आ रहा आपको लगे होंगे, एक तो झलकती, झुलसाती, उमड़ती, रिमझिम, बरसाती, ठीक है, और सिकुड़, इस तरह के जो वर्ड है ये आपको कठिन लगे होंगे। आपको कौन से लगे आप इसमें लिखिएगा बच्चों। तो ये मेरे हिसाब से आपका आंसर वन है बच्चों। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं बच्चों। अगला प्रश्न आपका, आप कविता में किन ऋतुओं के बात की बात में की बात की गई है उन्हें लिखिए। तो कविता में क्या किसकी बात की बच्चों, सर्दी, गर्मी, बरसात और पतझड़ की बात की गई है, ठीक है। इन चार ऋतुओं के बारे में आपको लिखना है। अगला प्रश्न देखते हैं बच्चों। अगला प्रश्न, प्रश्न नंबर तीन, आपको आपको कौन सा मौसम सबसे अच्छा लगता है उसके बारे में पांच वाक्य लिखिए। तो बच्चों हर किसी को अलग-अलग मौसम पसंद है। अगर मेरी बात करें तो मुझे किस तरह का मौसम पसंद है, ऐसा मौसम जिसमें ना गर्मी हो ना सर्दी, यानी कि मौसम जब बदल रहा हो तब वाला समय मुझे अच्छा लगता है। क्योंकि जब मौसम बदलता है, मान लो सर्दी से गर्मी जब बदलती है, तो ना तो ज़्यादा सर्दी ज़्यादा होती है और ना ही गर्मी ज़्यादा होती है। तो आपको कौन सा पसंद है आप उसके बारे में लिख सकते हैं और उनकी पांच विशेषताएं लिखिए, मतलब पांच वाक्यों में आपको उसकी विशेषताएं लिखनी है। और दूसरी चीज़ क्या लिख सकते हैं आप उसके बारे में, इसके बाद उस मौसम में आप क्या-क्या चीज़ें करते हैं ये लिख सकते हैं बच्चों। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं बच्चों। अगला प्रश्न आपका प्रश्न नंबर चार, गतिविधि है जो अंग्रेजी कैलेंडर के हिसाब से कौन सी ऋतु कब से कब तक होती है, इसके बारे में अपने परिवार से चर्चा कीजिए। तो इसके बारे में आपको चर्चा करनी है, ठीक है। अच्छा, अगर हम ध्यान दें तो आपको छुट्टियां जो मिलती हैं उसके हिसाब से आप इसका अंदाज़ा लगा सकते हैं। जैसे कि आपको मई और जून में गर्मी की छुट्टियां मिलती हैं। दिसंबर की बात करें तो आपको दिसंबर में, दिसंबर और जनवरी में कुछ पोर्शन दिसंबर में रहता है, कुछ पोर्शन जनवरी में होता रहता है, वैसे जनवरी में ज़्यादा रहता है। आपको सर्दी की छुट्टियां मिलती हैं। अगर हम बात करें अक्टूबर नवंबर के बीच में या कुछ जगह सितंबर के बीच में भी आपको पतझड़ जो ऑटोमन बोलते हैं उसकी छुट्टियां मिलती हैं। तो इस तरीके से आप समझते हुए और अपने माता पिता से, परिवार के अन्य सदस्यों से समझते हुए आप आसानी से समझ सकते हैं कि आपको कैसे कैसे छुट्टियां दी जाती है बच्चों। तो बच्चों ये हो गया आपका कार्यपत्रक कंप्लीट और वीडियो भी आशा करता हूँ आपको वीडियो अच्छी लगी होगी। Thank you.